नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं और ये जो वैकेंसी आई हुई है मल्टीपल प्राइवेट स्कूलों से आई हुई है। तो इस वैकेंसीज के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी की अपडेट रोजाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पहली वैकेंसी आई हुई है केंद्रीय विद्यालय मैथन डैम धनबाद झारखंड से आई हुई है और ये कॉन्टेक्चुअल अपॉइंटमेंट है दोस्तों। नौ तीन दो हज़ार चौबीस आठ बजे से प्री प्राइमरी टीचर बाल वाटिका टीचर की वॉक इन इंटरव्यू होगी। इसके अलावा जो है नौ तीन दो हज़ार चौबीस आठ बजे से pgt में हिंदी, भौतिक, गणित, इतिहास, वाणिज्य, राजनीतिक विज्ञान, अंग्रेजी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र की वॉक इन इंटरव्यू होगी। दस तीन को यहाँ पे जो है tgt में Hindi, English, social study, math, science, Sanskrit. दस तारीख को आठ बजे से जो है games and sport, nurse, computer instructor, special educator, music teacher की वॉक इन इंटरव्यू होगी दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए जो वेबसाइट है Maithon dam dot K V S dot A C dot in पे जाइए। सारा डिटेल्स लेने के बाद आप वॉक इन इंटरव्यू अटेंड करें दोस्तों। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी के डिटेल्स हम जानते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी आई हुई केंद्रीय विद्यालय सुरदा जो ईस्ट सिंहभूम झारखंड में यहाँ से आई हुई है। यहाँ छः तीन को PGT economic, physics, math, computer science, TGT में math, social science, Hindi, science, computer science की वॉक इन इंटरव्यू होगा। रजिस्ट्रेशन आठ से नौ सेम डेज में होगा के बी सुरडा में ही। इसके अलावा सात तारीख को सात मार्च को जो है primary teacher, nurse, special educator, sport coach की वॉक इन इंटरव्यू होगी। इसकी भी रजिस्ट्रेशन सेम आठ से नौ के बीच में होगी। तो अधिक जानकारी के लिए जो वेबसाइट है surda dot K V S dot A C dot in पर जाकर के सारा डिटेल ले लें और वॉक इन इंटरव्यू अटेंड करें। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी के डिटेल्स हम जानते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी आई हुई है श्री कृष्णा दत्त एकेडमी से आई हुई है। यहाँ से जो है बीकॉम कॉमर्स की एक पोस्ट है, बीएफए अप्लाइड आर्ट की एक, BA teaching in English, SST और कॉमर्स की एक एक पोस्ट है दोस्तों। क्वालिफिकेशन एज पर यूजीसी या एनसीटी नॉर्म के अनुसार होनी चाहिए। इस वैकेंसी को फिल करना है तो अपना रिज्यूम जो है mail ID info at the rate S K academy dot co dot in पर भेज देंगे या ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं S K academy dot co dot in पर जाके दोस्तों। ये जो वैकेंसी आई उत्तर प्रदेश लखनऊ की है। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी के डिटेल्स हम जानते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी आई हुई रोटरी पब्लिक स्कूल अंगुल उड़ीसा से आई हुई है। यहाँ PGT physics, chemistry, biology, physical education सभी एक एक पोस्ट है।
TGT English, Hindi, geography, physical education एक एक पोस्ट है। एकेडमिक कोऑर्डिनेटर सीनियर और सेकेंडरी लेवल के लिए क्वालिफिकेशन सीबीएसई, आईसीएसई बोर्ड के अनुसार होनी चाहिए। वैकेंसी फिल करना है तो अपना रिज्यूम जो है mail ID appointment R P S seven four at the rate Gmail dot com पर भेज देंगे दोस्तों। ये उड़ीसा की वैकेंसी है। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी के डिटेल्स हम जानते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी आई हुई है वो सरस्वती विद्यालय से आई हुई है और ग्यारह से छः तीन के बीच में आप वॉक इन इंटरव्यू दे सकते हैं। यहाँ पे केमिस्ट्री और बायोलॉजी की वैकेंसी है, एक पोस्ट है नाइन टेन के लिए। बीएससी बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। Salary as per government rule के अनुसार दी जाएगी और candidate study through English medium और फ्लुएंसी इंग्लिश में आपकी होनी चाहिए। ये नागपुर महाराष्ट्र की वैकेंसी है। चलिए नेक्स्ट वैकेंसी के डिटेल्स हम जानते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी आई हुई है जयप्रकाश सेवा संस्थान से आई हुई है दोस्तों। इनका जो स्कूल है जयपी स्कूल चलता है। यहाँ पे pgt, tgt, prt सभी सब्जेक्ट की वैकेंसी है, including sociology, physical education, computer science, vocal music, mother teacher, co teacher, special educator, occupational therapist, IT supervisor, office clerk, part time swimming and lawn tennis coaches की आवश्यकता है। और इनका स्कूल जो है मेनली उत्तर प्रदेश और हिमाचल में चल, चलता है, इन सब स्कूलों के लिए है। तो इस वैकेंसी को फिल करना है तो आप अपना रिज्यूम यहाँ पे देख सकते हैं। दस दिनों के अंदर mail ID Isha dot Agarwal at the rate J I L India dot co dot in पर आप भेज देंगे दोस्तों। तो मेरे द्वारा मल्टीपल वैकेंसी बताई गई, सारी वैकेंसियाँ अच्छी है, आप फिल कर सकते हैं। कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।